हेलो प्यारे दोस्तों, आज हम लोग वोकेबलरी के 21वें सेशन को कर रहे हैं। हम लोगों ने बहुत सारे सेशंस को किया है जिसमें हम लोगों ने नए नए वर्ड्स और नई नई चीज़ों को सीखा है जो एग्जाम से ओरिएंटेड है, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने पिछली क्लासेस से ईडियम एंड फ्रेजेस की शुरुआत की थी। आज भी हम लोग ईडियम एंड फ्रेजेस से रिलेटेड वर्ड्स ही करेंगे। root वर्ड से रिलेटेड वर्ड्स बहुत हो चुके हैं। अब हम लोग ईडियम एंड फ्रेजेस से रिलेटेड दो से तीन नहीं बोल सकते हैं चार से पांच क्लासेस हम लोग ईडियम एंड फ्रेजेस की लेंगे। उसमें बहुत सारे जो एग्जाम में आए हुए ईडियम एंड फ्रेजेस हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे। देखिए पहला फ्रेज हमारा क्या कह रहा है, be beating about the bush, beating about the bush. इसका मतलब होता है टाल मटोल करना, टाल मटोल करना, है ना। बीटिंग अबाउट द बुश कहलाता है। बीटिंग अबाउट द बुश किसको बोलते हैं? टाल मटोल करने को, या इसी को बोलते हैं बीटिंग अराउंड द बुश। ये बीटिंग अराउंड द बुश या बीटिंग अबाउट द बुश एक ही है, जिसका मतलब टाल मटोल करना, मेन मुद्दे की बात ना करना, बाकी सभी बात करना, बीटिंग अबाउट द बुश कहलाता है। जैसे मीनिंग दी हुई है english में, टू से एवरीथिंग, सब कुछ कहना except main topic, main topic को छोड़ के सभी चीज कहना बीटिंग अबाउट द बुश कहलाता है। अगली फ्रेज दी है mend your ways, M E N D है ना, mend your ways. Mend your ways का मतलब क्या होता है? आचरण को सुधारना, आचरण सुधारना, आचरण सुधारना क्या कहलाता है? सुधारना क्या कहलाता है? मेड योर वेज कहलाता है। english में बात कही जाए तो लिखा है इंप्रूव वंस बिहेवियर, अपने बिहेवियर को सुधारना, अपने आचरण को सुधारना मेड योर वेज कहलाता है। देखो अगली फ्रेज दी है वेगर डिस्क्रिप्शन, वेगर डिस्क्रिप्शन। वेगर डिस्क्रिप्शन का मतलब डिस्क्रिप्शन वर्ड डिस्क्राइब से बना है, डिस्क्राइब करना डिस्क्रिप्शन कहलाता है ना। अब बेगर शब्द आप जानते होंगे, बेगर का मतलब जो गरीब होता है, जो मांगता है, बेगर कहलाता है। तो यहाँ पे गरीब अर्थ नहीं देगा, यहाँ पे जिसका वर्णन नहीं किया जा सके, अवर्णनीय, जिसको जिसका जिसको डिस्क्राइब नहीं किया जा सके उसको हम क्या बोलते हैं? वेगर डिस्क्रिप्शन, अवर्णनीय, ठीक है, जिसका वर्णन नहीं किया जा सके उसको वेगर डिस्क्रिप्शन बोलते हैं। कैन नॉट बी डिस्क्राइब्ड, जिसको हम डिस्क्राइब नहीं कर सकते हैं उसको वेगर डिस्क्रिप्शन बोलते हैं। अगला वर्ड दिया है drag one's feet, ड्रैग वंस फीट, इसका मतलब भी होता है टाल मटोल करना, टाल मटोल करना। ये एक दूसरे के सिनोनिम्स हो सकते हैं, drag one feet, beating about the bush, ठीक है, ये एक दूसरे के सिनोनिम्स हो सकते हैं। ड्रैग करना अपने पाँव को पीछे की तरफ खींच लेना, है ना, मतलब समझ रहे हैं, बात को गोल गोल घुमाना, ड्रैग वंस फीट बोलते हैं या बीटिंग अबाउट अ बुश बोलते हैं। ऐसे ही अगली फ्रेज दी है hope against hope, hope against hope, आशा में भी आशा देना, झूठा दिलासा देना, झूठा दिलासा देना क्या कहलाता है, होप अगेंस्ट होप, ठीक है, झूठा दिलासा देना, सॉरी यहाँ पे झूठा होगा, बड़ा ठा होगा, झूठा दिलासा देना, यहाँ पे सुधारना होगा, ठीक है, तो झूठा दिलासा देना क्या कहलाता है, होप अगेंस्ट होप कहलाता है। एक बार फिर से इन वर्ड्स को देखते हैं। जैसे पहला वर्ड था बीटिंग अबाउट द बुश, इसका मतलब टाल मटोल करना, बात को मेन मुद्दे की बात ना करना, घुमा फिरा देना बात को, है ना। मेंड योर वेज, आचरण को सुधारना, improve, improve your behaviour. Vaguer description, जिसका वर्णन नहीं किया जा सके, जिसको डिस्क्राइब नहीं किया जा सके, वेगर डिस्क्रिप्शन कहलाता है। ड्रैग वंस फीट, टाल मटोल करना। होप अगेंस्ट होप, झूठी दिलासा या झूठा दिलासा देना, होप अगेंस्ट होप कहलाता है। देखो यहाँ पे भी कुछ फ्रेजेस दी हुई हैं। जैसे पहली फ्रेज हमारी है for keeps, for keeps, for keeps का मतलब फॉर एवर, हमेशा के लिए, हमेशा के लिए, हमेशा के लिए को क्या बोलते हैं, फॉर कीप्स। अगला फ्रेज दिया है paled into insignificance, paled into insignificance, significance का मतलब महत्वपूर्ण होना, इनसिग्निफिकेंस का मतलब कम महत्वपूर्ण। तो पेल्ड इनटू इनसिग्निफिकेंस का मतलब कम महत्वपूर्ण लगना, कम महत्वपूर्ण लगना।
क्या कहलाता है? पेल्ड इनटू इनसिग्निफिकेंस। यहाँ पे दिया है इंग्लिश में मीनिंग इस इसकी दी है कि सीम्स लाइक लेस इंपॉर्टेंट। कैसे दिखना? कम महत्वपूर्ण दिखना, ऐसा दिखना कि आपका कोई सम्मान नहीं कर रहा है, आपको कमतर आंक रहा है, उसी को हम पेल्ड इनटू इनसिग्निफिकेंस बोलते हैं। ऐसे ही अगली फ्रेज दी हुई है make it light. Make it light. Light का मतलब हल्का होता है ना, तो मेक इट लाइट का मतलब आ, किसी भी चीज को महत्वपूर्ण ना समझना, इसका मतलब ही किसी भी चीज को महत्वपूर्ण ना समझना, मेक इट लाइट कहलाता है, है ना। अनइम्पोर्टेंट जिसको बोलते हैं, महत्वपूर्ण ना समझना, इसका मतलब भी होता है महत्वपूर्ण ना समझना, मेक इट लाइट कहलाता है। अब देखो अगला फ्रेज दिया है catch a turtle. Catch a turtle, इसका मतलब होता है शत्रु से सामना होना, शत्रु से सामना होना। अ वायलेंट ट्रबलसम पर्सन, शत्रु से जब सामना होता है तो आपकी भौं ऊपर की ओर चढ़ जाती है, है ना। तो कैच अ टर्टल मतलब शत्रु से सामना होना। देखो ऐसे ही अगला फ्रेज दिया है to add, to add fuel to the fire. इसका मतलब होता है आग में घी डालना, है ना। आपने मुहावरा सुना होगा, आग में घी डालना मतलब कंडीशन को और बदतर बना देना। क्या करना कहलाता है? To add fuel to the fire बोला जाता है। एक बार फिर से इन वर्ड्स को देखते हैं। जैसे पहला वर्ड था फॉर कीप्स, हमेशा के लिए, फॉर एवर जिसको बोलते हैं। पेल्ड इनटू द इनसिग्निफिकेंस मतलब कम महत्वपूर्ण लगना। Make it light, make it light का मतलब महत्वपूर्ण ना समझना, किसी चीज को महत्वपूर्ण ना समझना, मेक इट लाइट कहलाता है। कैच अ टर्टल, शत्रु से सामना होना, शत्रु से सामना होना क्या कहलाता है? कैच अ टर्टल कहते हैं। To add fuel to the fire, इसका मतलब आग में घी डालना, कंडीशन को और बदतर बना देना, to add fuel to the fire. I hope आपको ये वर्ड्स पूरी तरीके से समझ में आ गए होंगे। आज का सेशन अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कल, तब तक के लिए थैंक यू।